Hello students, welcome to study 24 Udaipur. आज के इस वीडियो में हम quantity theory of money, मुद्रा का परिमाण सिद्धांत जो प्रोफेसर फिशर के द्वारा दिया गया था, उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। प्रोफेसर फिशर की जो थ्योरी है उसको हम कैश ट्रांजैक्शन अप्रोच कहते हैं, नकद लेन देन दृष्टिकोण। देखिए, quantity theory of money के बारे में जो क्लासिकल इकोनॉमिक्स हैं, Adam Smith, Ricardo, J S Mill, इन सभी ने भी अपने अपने विचार दिए थे, लेकिन इसकी जो आधुनिक व्याख्या है वो neo classical economics Irving Fisher ने की है। उन्होंने इसे एक्सप्लेन करने के लिए एक इक्वेशन का यूज़ किया है जिसको हम विनिमय का समीकरण कहते हैं, इक्वेशन ऑफ एक्सचेंज। उनका जो ये सिद्धांत है, उनकी एक बुक पब्लिश हुई थी 1911 में, the purchasing power of money. इस पुस्तक में उन्होंने quantity theory of money के बारे में अपने विचार दिए थे और उनका जो ये सिद्धांत है, उनकी जो ये थ्योरी है, उनको हम किस नाम से जानते हैं, कैश ट्रांजैक्शन अप्रोच। उनका मानना था कि किसी भी इकोनॉमी में जो मनी है उसका मेन फंक्शन क्या होता है, मीडियम ऑफ एक्सचेंज। मुद्रा जो है वो लेन देन करने के लिए काम में ली जाती है। अब देखिए, उनकी जो थ्योरी है वो एक तरह से क्या है, उनका क्या मानना है कि किसी भी अर्थव्यवस्था में जो सामान्य कीमत स्तर है, जो जनरल प्राइस लेवल है, वो एक तरह से किसके ऊपर डिपेंड, डिपेंड करता है, क्वांटिटी ऑफ मनी के ऊपर। जो मनी सप्लाई होती है उसके ऊपर डिपेंड करता है। कि यदि किसी अर्थव्यवस्था में मनी की सप्लाई में अगर चेंजेस हो जाएगा तो जो जनरल प्राइस लेवल है वो भी क्या होगा, चेंज हो जाएगा। इसका मतलब क्या हो गया कि फिशर मानते हैं कि जो क्वांटिटी ऑफ मनी है, जो मनी की सप्लाई है, वही क्या करती है किसी अर्थव्यवस्था में जनरल प्राइस लेवल को डिटरमिन करती हैं, या जो वैल्यू ऑफ मनी है उसको कौन डिटरमिन करता है, उसको कौन निर्धारित करता है, क्वांटिटी ऑफ मनी या मनी की जो सप्लाई होती है वही किसी भी अर्थव्यवस्था में सामान्य कीमत स्तर या जनरल प्राइस लेवल या हम कह सकते हैं वैल्यू ऑफ मनी, मुद्रा का जो मूल्य होता है वो निर्धारित करती हैं। देखिए, इरविंग फिशर क्या कहते हैं कि यदि किसी अर्थव्यवस्था में अन्य तत्व अगर स्थिर रहते हैं तो और ऐसी स्थिति में क्या होगा कि जो क्वांटिटी ऑफ मनी है, जो सर्कुलेशन में जो मनी है, अगर वो बढ़ती है, वो इंक्रीज होती है, तो इससे क्या होगा, जो जनरल प्राइस लेवल है वो भी क्या होगा, बढ़ेगा। किसी भी अर्थव्यवस्था में मुद्रा की जो मात्रा है, मनी की जो सप्लाई है, अगर वो बढ़ती है तो प्राइस लेवल भी बढ़ेगा, और अगर मनी की सप्लाई कम हो जाती है तो प्राइस लेवल भी क्या होगा, कम हो जाएगा। दूसरा कि उनका क्या मानना है कि जो प्राइस लेवल अगर बढ़ता है या मनी सप्लाई जब बढ़ती है तो जो वैल्यू ऑफ मनी है वो एक तरह से क्या होगी, कम हो जाएगी। और जब क्वांटिटी ऑफ मनी, जो मनी की सप्लाई है अगर वो कम होती है तो वैल्यू ऑफ मनी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि जो फिशर हैं उनका जो सिद्धांत है, उनकी जो थ्योरी है, उससे दो बातें आती हैं। एक तो क्वांटिटी ऑफ मनी और जो जनरल प्राइस लेवल है उनके बीच में कैसा रिलेशन होता है, डायरेक्ट रिलेशन होता है। और दूसरा जो क्वांटिटी ऑफ मनी है और वैल्यू ऑफ मनी है, इन दोनों के बीच में इन्वर्स रिलेशन होता है। इन्वर्स रिलेशन क्या होता है, डायरेक्ट रिलेशन क्या होता है, उसको आगे हम समझने का प्रयास करेंगे। लेकिन वो क्या मानते हैं, फिशर क्या मानते हैं कि यदि किसी अर्थव्यवस्था में अगर क्वांटिटी ऑफ मनी बढ़ती है तो प्राइस लेवल भी क्या होगा, बढ़ जाएगा। एक बात तो ये हो गई। दूसरा वो क्या कहते हैं कि ये जो क्वांटिटी ऑफ मनी है, जो मनी की सप्लाई है, इसको अगर डबल कर दिया जाए तो डबल करने से क्या होगा कि जो प्राइस लेवल है वो भी क्या होगा, डबल हो जाएगा। क्वांटिटी ऑफ मनी, मनी की सप्लाई अगर किसी अर्थव्यवस्था में डबल कर दी जाए, दुगुनी कर दी जाए, तो प्राइस लेवल भी क्या होगा, दुगुना हो जाएगा। दूसरा कि अगर मनी की सप्लाई आधी कर दी जाए, अगर हाफ कर दें, तो प्राइस लेवल भी क्या होगा, हाफ हो जाएगा। इसका मतलब फिशर मानते हैं कि मनी की सप्लाई और प्राइस में डायरेक्ट रिलेशन भी है और दूसरा प्रोपोर्शनल रिलेशन भी है। डायरेक्ट का मतलब क्या हो गया, मनी सप्लाई अगर बढ़ती है तो प्राइस लेवल भी बढ़ेगा और मनी की सप्लाई अगर कम हो जाती है तो प्राइस लेवल भी कम हो जाएगा। ये तो हो गया डायरेक्ट रिलेशन। और प्रोपोर्शनल का मतलब क्या हो गया कि अगर मनी की सप्लाई डबल कर दें तो प्राइस लेवल भी डबल हो जाएगा और मनी की सप्लाई अगर हाफ कर दें तो प्राइस लेवल भी क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। दूसरा वो क्या मानते हैं कि जो मनी सप्लाई है और वैल्यू ऑफ मनी है, इनमें इन्वर्स रिलेशन होता है और ये जो इन्वर्स रिलेशन है वो प्रोपोर्शनल भी होता है। इसका मतलब क्या हुआ कि यदि किसी अर्थव्यवस्था में मनी की सप्लाई अगर डबल कर दी जाएगी तो वैल्यू ऑफ मनी जो है वो हाफ हो जाएगी और मनी की सप्लाई को अगर हाफ कर दिया जाए तो वैल्यू ऑफ मनी जो है वो डबल हो जाएगी। इस तरीके से इन दोनों के बीच में क्या होता है, इन्वर्स रिलेशन होता है। इन्वर्स का मतलब क्या हो गया कि मनी की सप्लाई कम होती है तो वैल्यू ऑफ मनी जो है वो क्या होगी, बढ़ेगी। इसको हम कहते हैं इन्वर्स रिलेशन कि एक कम हो रहा है दूसरा बढ़ रहा है, और जब दोनों बढ़ते हैं या दोनों कम होते हैं उसको हम कहते हैं डायरेक्ट रिलेशन। अब देखिए उसको समझाने के लिए उन्होंने क्या किया है, एक इक्वेशन दी है जिसको हम क्या कहते हैं, इक्वेशन ऑफ एक्सचेंज। और इनकी इक्वेशन ऑफ एक्सचेंज जो है वो क्या है, P T equal to M V. P T का मतलब क्या है यहाँ पे, डिमांड फॉर मनी, और एम वी जो है वो किसको बताती हैं, सप्लाई ऑफ मनी। मतलब उनका मानना है कि जब इक्विलिब्रियम होता है, संतुलन की स्थिति होती है, तो उसमें मुद्रा की मांग और मुद्रा की पूर्ति, demand for money and supply of money, दोनों क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। अब ये जो हमारी बेसिक बेसिक इक्वेशन है, इसका यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, वैल्यू ऑफ मनी या प्राइस लेवल जो है उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर हमको यहाँ से प्राइस लेवल कैलकुलेट करना है तो P equal to क्या हो जाएगा, M V upon T.
ठीक है, देखो पी टी इक्वल टू क्या होता है, एम वी, तो पी इक्वल टू क्या हो जाएगा, तो टी इधर आके डिवाइड हो जाएगा, तो ये हो गया एम वी अपॉन टी। मतलब हम प्राइस लेवल जो है उसको कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, एम वी अपॉन टी करके। अब देखिए इस इक्वेशन में इस पी का मतलब क्या है, प्राइस लेवल, टी का मतलब क्या है, ट्रांजैक्शन, मतलब गुड्स और सर्विसेज का जो भी ट्रांजैक्शन हो रहा है उसको हमने टी से डिनोट किया है, प्राइस लेवल को पी से डिनोट किया है, एम का मतलब क्या है, क्वांटिटी ऑफ मनी, और वी का मतलब क्या है, वेलोसिटी ऑफ मनी। अब देखिए वेलोसिटी का मतलब क्या होता है, हिंदी में इसको हम कहते हैं चलन गति, चलन गति। तो वेलोसिटी का मतलब क्या हो गया कि मनी की जो एक यूनिट है वो एक फिक्स्ड टाइम पीरियड में कितने लोगों के पास में जाती है, मतलब कितना ट्रांजैक्शन करती हैं। अगर हम कहें कि ये दस रुपये का एक नोट है, एक फिक्स टाइम पीरियड में कि वन मंथ हो सकता है, वन ईयर हो सकता है, तो इस दस रुपये के द्वारा लोग क्या करते हैं, जैसे कि ये पाँच लोगों के पास में गया, मतलब पाँच लोगों ने इसी दस रुपये के एक नेट को, नोट को यूज़ किया है और उससे टोटल जो ट्रांजैक्शन हुआ कितना हुआ, फिफ्टी रुपीज़ के इक्वल। तो जैसे ए हैं, बी हैं, सी हैं, डी हैं, ये ई है, पाँच जने हैं, एक दस रुपये का नोट है, ए ने बी को दिया, कोई चीज़ परचेज़ की है, बी ने सी से कोई परचेज़ की है, सी ने डी से कोई चीज़ परचेज़ की है और डी ने कोई ई से चीज़ परचेज़ की है और उसकी वैल्यू कितनी है, दस रुपये। मतलब ये दस रुपये का जो नोट है टोटल पाँच लोगों के हाथों में गया है, इस दस रुपये के नोट ने टोटल पचास रुपये के बराबर ट्रांजैक्शन किया है, इसलिए वेलोसिटी यहाँ पे कितनी है, फाइव। फिर बाद में उन्होंने अपना मॉडिफाइड इक्वेशन जो संशोधित समीकरण है वो दिया था, उसमें उन्होंने जो क्रेडिट मनी है और क्रेडिट मनी की जो वेलोसिटी है उसको भी इंक्लूड किया है। तो ऐसी कंडीशन में पी टी इक्वल टू क्या हो जाएगा, M V plus M dash V dash, जिसमें एम डैश का मतलब क्या है, क्रेडिट मनी, और we dash का मतलब क्या है, वेलोसिटी ऑफ क्रेडिट मनी। ठीक है, तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, जो मनी की सप्लाई है उसका यूज़ करके और क्वांटिटी ऑफ मनी या जो डिमांड फॉर मनी है उसका यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, जनरल प्राइस लेवल कैलकुलेट कर सकते हैं। और अगर हमको वैल्यू ऑफ मनी निकालनी है तो वैल्यू ऑफ मनी जो होगा क्या होगा, वन अपॉन पी। जैसे प्राइस लेवल इक्वल टू क्या होता है, पी इक्वल टू क्या हो जाएगा, जैसे अगर हम इस इक्वेशन से प्राइस लेवल को अगर कैलकुलेट करें तो पी इक्वल टू क्या हो जाएगा, M V plus M dash V dash upon T. और अगर हमको वैल्यू ऑफ मनी निकालनी है, वन अपॉन पी निकालना तो क्या हो जाएगा, T upon M V plus M dash V dash. इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, जनरल प्राइस लेवल, सामान्य कीमत स्तर और मुद्रा का मूल्य, वैल्यू ऑफ मनी जो है वो कैलकुलेट कर सकते हैं। मतलब फिशर का मानना है कि टोटल वैल्यू ऑफ गुड्स जो है ट्रांजैक्टेड वो किसके इक्वल होती हैं, टोटल मनी एक्सपेंडिचर के। जैसा कि हम सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम पढ़ते हैं, आय का जो चक्रीय प्रवाह उसमें पढ़ते हैं कि एक व्यक्ति का जो खर्चा है वो दूसरे के लिए क्या होती है, इनकम होती है। तो नेशनल इनकम जब हम एक्सपेंडिचर मेथड से कैलकुलेट कर रहे हैं, चाहे इनकम मेथड से चाहे प्रोडक्शन मेथड से, वो सब क्या होती हैं, सेम होती है। मतलब नेशनल एक्सपेंडिचर जो होता है वो हमेशा नेशनल इनकम के इक्वल होता है। अगर हमको टोटल मनी एक्सपेंडिचर निकालना है तो किसी एक वर्ष की अवधि में अर्थव्यवस्था में, इकोनॉमी में कितना एक्सपेंडिचर हुआ है मनी एक्सपेंडिचर, तो उसको हम कैसे निकाल सकते हैं, प्राइस को जो भी ट्रांजैक्शन क्वांटिटी है उससे हम मल्टीप्लाई कर देंगे। तो P इंटू टी करके हम क्या कर सकते हैं, टोटल मनी एक्सपेंडिचर निकाल सकते हैं। और इसी तरीके से हमको टोटल वैल्यू ऑफ गुड्स अगर निकालनी है, टोटल वैल्यू ऑफ गुड्स जो ट्रांजैक्टेड हैं अगर उसको हमको कैलकुलेट करना है तो उसको हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, एम इंटू वी करके। मतलब जो क्वांटिटी ऑफ मनी है उसको उसकी वेलोसिटी से मल्टीप्लाई कर दो, एम इंटू वी करके हम क्या कर सकते हैं, total value of goods transacted जो है वो कैलकुलेट कर सकते हैं। कहने का मतलब कि total value of goods transacted वो किसके इक्वल होती है, नेशनल एक्सपेंडिचर के, और ये किसके इक्वल होता है, एम वी के। एम वी जो है वो एक तरह से क्या बताता है, सप्लाई ऑफ मनी। इसी तरीके से टोटल मनी एक्सपेंडिचर जो होता है वो किसके इक्वल होता है, नेशनल इनकम के इक्वल होता है, और जो पी टी के इक्वल होता है जो किसको बताता है, डिमांड फॉर मनी। तो फिशर का जो ये थ्योरी है इसमें बेसिकली जो सप्लाई ऑफ मनी है उसको ज़्यादा फोकस किया गया है। डिमांड फॉर मनी का मतलब क्या हो गया, पी टी कैसे निकाल सकते हैं हम, मतलब देखो डिमांड जो है मनी की वो क्यों होती है, गुड्स और सर्विसेज को परचेज करने के लिए। और टोटल मनी डिमांड अगर हमको कैलकुलेट करनी है तो हम कैसे निकाल सकते हैं, प्राइस को जो ट्रांजैक्शन की क्वांटिटी है उससे मल्टीप्लाई करके। तो पी टी जो होता है वो क्या है हमारा, डिमांड फॉर मनी। इसी तरीके से एम वी जो है वो क्या है, सप्लाई ऑफ मनी है। और एम वी जो होता है वो बेसिकली किसके ऊपर डिपेंड होता है, एक तो जो मनी है, जो लीगल मनी है, और दूसरा जो क्रेडिट मनी है, इन दोनों को हम प्लस कर देते हैं। साथ ही साथ इनकी जो वेलोसिटी होती है, velocity of legal money plus velocity of credit money, इसलिए हम कैसे निकालते हैं, M V plus M dash V करके, we dash करके, ठीक है, जो टोटल सप्लाई ऑफ मनी को बताता है। अब देखिए फिशर जो है उसने अपने सिद्धांत को समझाने के लिए कुछ एजम्पशंस लिए हैं, कुछ मान्यताएं ली हैं। कौन-कौन सी मान्यताएं हैं उनको हम समझ लेते हैं कि सबसे पहले फिशर क्या मानते हैं कि जो जनरल प्राइस लेवल है, जो पी है, इस इक्वेशन में जो पी है वो एक तरह से क्या है, पैसिव फैक्टर है, ठीक है, जो एक तरह से क्या होता है, अदर फैक्टर से डिटरमिन होता है। कहने का मतलब कि जो पी है वो एम M dash V, V dash, T इनको प्रभावित नहीं करेगा। फिर दूसरा कि the proportion of M dash to M remain constant, कि जो लीगल मनी है और क्रेडिट मनी है दोनों के बीच में जो प्रोपोर्शन है वो क्या होगा, इक्वल होगा। कि यदि एम इक्वल टू हंड्रेड है और एम डैश इक्वल टू कितना है, ट्वेंटी है, अगर जो मनी की सप्लाई है हंड्रेड से इंक्रीज अगर अगर टू हंड्रेड हो जाएगी तो जो क्रेडिट मनी है वो भी कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी टू फोर्टी। तो दोनों के बीच में जो रेशियो होता है वो इक्वल एज्यूम किया गया है। साथ ही साथ उन्होंने क्या माना कि जो we and we dash हैं वो भी एक तरह से क्या होते हैं, कांस्टेंट होते हैं, और जो मनी की सप्लाई है चाहे वो लीगल मनी है चाहे वो क्रेडिट मनी है, इनमें चेंज होने के साथ में चेंज नहीं होती। मतलब velocity of money, velocity of legal money and velocity of credit money दोनों क्या होते हैं, कांस्टेंट होते हैं, और दोनों कांस्टेंट होते हैं इसी वजह से। साथ ही साथ जैसे हम देखेंगे टी जो है, जो ट्रांजैक्शन है उसको भी एक तरह से क्या एज्यूम किया गया है, कांस्टेंट। मतलब जो इक्वेशन है हमारी P equal to M V plus M dash V dash upon T, इसमें ये जो वेलोसिटी है चाहे वो लीगल मनी की है क्रेडिट मनी की, इसको क्या एज्यूम किया गया है, कांस्टेंट, और जो ट्रांजैक्शन क्वांटिटी है उसको भी क्या किया है, एज्यूम कांस्टेंट। इसका मतलब क्या हो गया कि जो प्राइस लेवल है वो डायरेक्टली किसके ऊपर डिपेंड होगा, जो क्वांटिटी ऑफ मनी है इसके बीच, इन दोनों के बीच में रिलेशन होता है। इसी को फिशर ने समझाने का प्रयास किया है। फिर उसके बाद अगर देखते हैं हम का demand for money is proportional to the value of transaction, कि जो मनी की जो डिमांड है वो एक तरह से क्या करती है, वैल्यू ऑफ ट्रांजैक्शन के साथ में उसका प्रोपोर्शनल रिलेशन होता है। और the supply of money assume an exogenously determined constant, कि जो सप्लाई ऑफ मनी है वो एक तरह से बाहर से दी होती है, जो हमारी इक्वेशन है इसमें कोई भी फैक्टर उसको डिटरमिन नहीं करता, उसको प्रभावित नहीं कर सकता है। फिर ये जो थ्योरी है वो कब एप्लीकेबल एप्लीकेबल होती है, लॉन्ग रन में, शॉर्ट रन में एप्लीकेबल नहीं होती है। इसका संबंध किससे है, लॉन्ग रन से। और फिर इसमें एज्यूम कर लिया कि जो अर्थव्यवस्था है उसमें एक तरह से क्या होता है, फुल एम्प्लॉयमेंट होता है। अब देखिए जो हमने फिशर का सिद्धांत पढ़ा है उससे हम दो बातें हमको पता चलती हैं कि एक तो फिशर क्या मानते हैं कि जो क्वांटिटी ऑफ मनी है और जो प्राइस लेवल है उनके बीच में कैसा रिलेशन होता है, एक तो डायरेक्ट रिलेशन होता है। डायरेक्ट का मतलब क्या हो गया कि क्वांटिटी ऑफ मनी अगर बढ़ेगी तो प्राइस लेवल भी बढ़ेगा और क्वांटिटी ऑफ मनी अगर कम हो जाएगी तो प्राइस लेवल भी कम हो जाएगा। दूसरा, इन दोनों के बीच में जो रिलेशन है वो कैसा होता है, प्रोपोर्शनल। प्रोपोर्शनल का मतलब क्या हो गया कि क्वांटिटी ऑफ मनी अगर डबल होगी तो प्राइस लेवल भी डबल हो जाएगा और क्वांटिटी ऑफ मनी अगर हाफ हो जाती है तो प्राइस लेवल भी हाफ हो जाएगा। दूसरा, जो क्वांटिटी ऑफ मनी है और वैल्यू ऑफ मनी है, इनके बीच में इन्वर्स रिलेशन होता है। इन्वर्स का मतलब क्या हो गया कि यदि अर्थव्यवस्था में क्वांटिटी ऑफ मनी बढ़ेगी तो वैल्यू ऑफ मनी जो है वो कम हो जाएगी, और क्वांटिटी ऑफ मनी अगर कम होती है तो वैल्यू ऑफ मनी क्या होगी, बढ़ जाएगी। मतलब एक बढ़ता है दूसरा कम होता है, इसको हम कहते हैं इन्वर्स रिलेशन। और साथ ही साथ ये जो इन्वर्स रिलेशन है वो कैसा है, प्रोपोर्शनल भी है। प्रोपोर्शनल का मतलब क्या हो गया कि क्वांटिटी ऑफ मनी अगर डबल कर दी जाए तो वैल्यू ऑफ मनी जो है वो क्या होगी, हाफ हो जाएगी। और क्वांटिटी ऑफ मनी को अगर हाफ कर दें तो वैल्यू ऑफ मनी जो होगी वो क्या हो जाएगी, डबल हो जाएगी। अब देखिए इसको समझने के लिए हम कुछ न्यूमेरिकल नंबर्स ले लेते हैं कि माना कि जैसे किसी अर्थव्यवस्था में क्वांटिटी ऑफ मनी है वो कितनी है, हंड्रेड है, और quantity of goods and services जिसका ट्रांजैक्शन हो रहा है उसकी भी उसकी वैल्यू कितनी माना कि हंड्रेड के इक्वल है। अब देखिए यहाँ पर हमारा जो जनरल प्राइस लेवल वो क्या होगा, देखिए हमने इक्वेशन देखी थी कि P equal to क्या होता है, एम वी अपॉन टी होता है। अब देखिए यहाँ पर हम क्या करते हैं कि जो वेलोसिटी है उसको हम इंक्लूड नहीं करते, हम डायरेक्टली हम एक्सप्लेन कर देते हैं कि जो प्राइस होती है वो किसके ऊपर डिपेंड होती है, जो क्वांटिटी ऑफ मनी है उसके ऊपर डिपेंड होती है। साथ ही साथ इसमें क्या एज्यूम कर लिया गया है कि जो वी है वो एक तरह से क्या होता है, कांस्टेंट होता है, जो टी है वो भी कांस्टेंट है। इसलिए केवल हम क्या करते हैं, P equal to M upon T लेकर ही इसको हम समझने का प्रयास करते हैं। तो देखिए क्वांटिटी ऑफ मनी कितनी हमने एज्यूम कर लिया, मान लिया कि कितनी है, हंड्रेड है, जो टी है उसकी वैल्यू भी कितनी है, हंड्रेड है। तो हमारा जो जनरल प्राइस लेवल वो कितना हो जाएगा, एम अपॉन टी, जो क्वांटिटी ऑफ मनी है उसमें हम ट्रांजैक्शन की जो वैल्यू उसका हम डिवाइड कर देंगे। तो कितना आएगा देखिए, हंड्रेड अपॉन हंड्रेड किया कितना आ गया, वन। मतलब जनरल प्राइस लेवल जो है वो कितना उस समय एक रुपये के इक्वल है। और वैल्यू ऑफ मनी जो है वो कितनी है, वन अपॉन वन, ठीक है, क्योंकि देखिए वैल्यू ऑफ मनी निकालने का हमारा फॉर्मूला क्या होता है, वन अपॉन पी। तो वन अपॉन पी कितना है, वन, तो वन अपॉन वन करने पर कितना आया, वन आया। तो सबसे पहले देखिए कि जब क्वांटिटी ऑफ मनी हंड्रेड है, टी की वैल्यू भी हंड्रेड है, तो जो जनरल प्राइस लेवल वो कितना है, एक रुपये के इक्वल है, और उसमें वैल्यू ऑफ मनी कितनी है, वन है। तो ये तो हमारा एक जनरल हो गया। अब देखिए कि यदि अर्थव्यवस्था में जो क्वांटिटी ऑफ मनी है उसको अगर डबल कर दिया जाए, हंड्रेड से डबल करके कितना कर दिया, टू हंड्रेड कर दिया है, तो क्वांटिटी ऑफ मनी को डबल करने से जनरल प्राइस लेवल पर क्या इफेक्ट पड़ेगा वो हम देखते हैं। तो देखिए फिशर ने क्या माना है कि जो टी है वो एक तरह से क्या है, कांस्टेंट है। तो देखो हंड्रेड था पहले, अब यहाँ पे भी कितना है वो हंड्रेड ही, क्योंकि कांस्टेंट माना है फिशर ने। अब देखिए यहाँ पे जनरल प्राइस लेवल कितना होगा, तो जनरल प्राइस लेवल का फॉर्मूला क्या है हमारा, P equal to M upon T. तो एम कितना है, क्वांटिटी ऑफ मनी कितनी है, टू हंड्रेड है। टू हंड्रेड अपॉन हम कितना करेंगे यहाँ पे, हंड्रेड। यहाँ थोड़ा क्या करेक्शन कर लीजिएगा, टू हंड्रेड अपॉन कितना होगा, हंड्रेड इक्वल टू कितना हो गया, ये टू आ गया। इसका मतलब क्या हुआ कि जब क्वांटिटी ऑफ मनी को हंड्रेड से टू हंड्रेड कर दिया, डबल कर दिया, तो जो हमारा जनरल प्राइस लेवल है वो भी कितना हो गया, एक से बढ़कर दो हो गया, मतलब ये भी डबल हो गया है। और वैल्यू ऑफ मनी जो है वो कितना है, वन अपॉन पी। तो वन अपॉन प्राइस कितना है, जनरल प्राइस लेवल कितना है, टू है, तो वन अपॉन टू करेंगे तो कितना आ गया, ज़ीरो पॉइंट फाइव आ गया। तो अब यहाँ पे देखिए कि इससे हम क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि जब क्वांटिटी ऑफ मनी को डबल कर दिया जाता है तो जनरल प्राइस लेवल है वो भी डबल हो जाता है, लेकिन वैल्यू ऑफ मनी जो है वो कितनी हो जाती है, हाफ हो जाती है। ठीक है, दूसरी बात कि यदि जो क्वांटिटी ऑफ मनी है उसको अगर हाफ कर दिया जाए, जैसे पहले कितनी थी, हंड्रेड थी, अब हंड्रेड से कितना कर दिया, उसका हाफ कर दिया, कितना कर दिया, फिफ्टी कर दिया। और देखिए टी की वैल्यू तो क्या है, कांस्टेंट ही है, हंड्रेड थी पहले, अभी भी कितनी है, हंड्रेड ही है। तो अब यहाँ पर हम देखते हैं कि जनरल प्राइस लेवल कितना होगा। तो जनरल प्राइस लेवल का फॉर्मूला क्या हमारा, P equal to M upon T. तो एम कितना है, फिफ्टी, और टी कितना है, हंड्रेड। तो फिफ्टी अपॉन हंड्रेड किया, कितना आ गया, ज़ीरो पॉइंट फाइव आ गया। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं कि क्वांटिटी ऑफ मनी को हंड्रेड से कम करके पचास किया गया था हाफ, तो हमारा जो जनरल प्राइस लेवल है वो भी कितना हो गया, एक से आधा रह गया है, वो भी हाफ हो गया है। जबकि value of money, value of money का फॉर्मूला क्या है हमारा, वन अपॉन पी। तो वन अपॉन पी कितना है प्राइस लेवल हमारा, पॉइंट फाइव, तो one upon zero point five किया तो कितना आ गया, टू आ गया। तो वैल्यू ऑफ मनी कितनी हो गई, डबल हो गई। तो इस सारणी, इस टेबल को देख के हम बता सकते हैं कि जब क्वांटिटी ऑफ मनी को डबल कर दिया जाता है तो जो जनरल प्राइस लेवल है वो भी डबल हो जाता है और वैल्यू ऑफ मनी जो है वो हाफ हो जाती है। और जब क्वांटिटी ऑफ मनी को अगर हाफ कर दिया जाता है तो हाफ करने से जो जनरल प्राइस लेवल है वो भी हाफ हो जाता है, लेकिन वैल्यू ऑफ मनी जो है वो डबल हो जाती है। तो यही एक तरह से फिशर की थ्योरी है। अब देखिए फिशर की जो ये थ्योरी है उसको हम इस डायग्राम से भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। इस डायग्राम में ऊपर वाला जो डायग्राम है उसमें हमने ओ एक्स एक्सिस पर क्वांटिटी ऑफ मनी ली है और ओ वाई एक्सिस पर हमने जनरल प्राइस लेवल लिया है। अब फिशर ने क्या माना कि जो क्वांटिटी ऑफ मनी और जनरल प्राइस लेवल है दोनों में एक तरह से डायरेक्ट रिलेशन होता है, इसलिए हमारा ये जो कर्व है ऊपर की तरफ जा रहा है और डायरेक्ट होने के साथ में और कैसा रिलेशन है, प्रोपोर्शनल है, इसलिए कैसा बनाइए 45 डिग्री। तो 45 डिग्री का जो ये कर्व है वो क्या बताता है, क्वांटिटी ऑफ मनी और जनरल प्राइस लेवल में दोनों में डायरेक्ट और प्रोपोर्शनल रिलेशन है। अब देखिए यहाँ पर अगर हम देखते हैं कि जब क्वांटिटी ऑफ मनी कितनी है, ओ से लेकर एम तक है, तो जनरल प्राइस लेवल कितना है, ओ से लेकर पी तक है। यदि क्वांटिटी ऑफ मनी को डबल कर दिया जाए, जैसे ओ एम से डबल कर दिया कितना, एम वन तक कर दिया। अगर इतना इंक्रीज कर दिया जाता है तो जो प्राइस लेवल है वो भी पी से इंक्रीज होकर पी वन तक हो जाता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि क्वांटिटी ऑफ मनी को अगर डबल कर दिया जाता है तो जो जनरल प्राइस लेवल वो भी कितना हो गया, डबल हो गया है। इसी तरीके से वैल्यू ऑफ मनी की अगर हम बात कर रहे हैं तो क्वांटिटी ऑफ मनी जब ओ से लेकर एम तक है उस समय वैल्यू ऑफ मनी कितनी है, वन अपॉन पी है। इस लेवल पर हमारा इक्विलिब्रियम है। अब देखिए जब अर्थव्यवस्था में क्वांटिटी ऑफ मनी को डबल कर दिया जाता है, ओ एम से डबल करके कितना कर दिया, ओ एम वन, अगर डबल कर देते हैं तो जो वैल्यू ऑफ मनी है वो क्या हो जाती है, हाफ हो जाती है। और इसी कारण से हमारा वैल्यू ऑफ मनी का जो कर्व है वो एक तरह से डाउनवर्ड स्लोप है, जो क्या बताता है, वैल्यू ऑफ मनी और क्वांटिटी ऑफ मनी में इनवर्स रिलेशन होता है और साथ ही साथ प्रोपोर्शनल रिलेशन भी होता है कि क्वांटिटी ऑफ मनी को डबल करने पर वैल्यू ऑफ मनी जो है वो डबल हो जाती है। तो आपको ये जो थ्योरी है वो समझ में आगे होगी कि फिशर का क्या कहना है कि किसी भी अर्थव्यवस्था में जब क्वांटिटी ऑफ मनी, जो मनी की सप्लाई है, अगर उसको डबल कर दिया जाता है तो जनरल प्राइस लेवल जो है वो भी डबल हो जाएगा और क्वांटिटी ऑफ मनी को हाफ करने पर जनरल प्राइस लेवल वो भी हाफ हो जाता है। साथ ही साथ जब क्वांटिटी ऑफ मनी को डबल कर दिया जाता है तो जो वैल्यू ऑफ मनी है वो हाफ हो जाती है। तो क्वांटिटी ऑफ मनी और वैल्यू ऑफ मनी में इनवर्स और प्रोपोर्शनल रिलेशन होता है। साथ ही साथ क्वांटिटी ऑफ मनी और जनरल प्राइस लेवल में डायरेक्ट और प्रोपोर्शनल रिलेशन होता है। अब देखिए उसकी कुछ आलोचना की गई है, क्रिटिसिज्म ऑफ द थ्योरी, कि जो फिशर ने अपना जो सिद्धांत दिया है, कुछ जो इकोनॉमिक्स है वो बताते हैं कि ये जो सिद्धांत है वो एक तरह से सही नहीं है, उसकी कुछ क्रिटिसिज्म है। तो सबसे पहले जो क्रिटिसिज्म वो क्या है, other things not equal. Fisher ने जो अपना सिद्धांत दिया है उस थ्योरी में उसने बहुत सारे फैक्टर है, जैसे वेलोसिटी ऑफ मनी है, वेलोसिटी ऑफ क्रेडिट मनी है, ट्रांजैक्शन टी की जो क्वांटिटी है, उन सबको एक तरह से कांस्टेंट एज्यूम किया है, जबकि रियल में ऐसा नहीं होता है। इनमें भी क्या होता है, समय के साथ साथ में चेंजेस होता रहता है। फिर दूसरा constant relate to different time, कि इसमें बहुत सारे जो स्थिरांक के जो कांस्टेंट्स होते हैं वो एक तरह से क्या होते हैं, अलग-अलग समय से संबंधित होते हैं। जिससे कि अगर हम बात करें कि एम जैसे हैं, ठीक है, क्वांटिटी ऑफ मनी है और वेलोसिटी ऑफ मनी है, वो एक तरह से क्या होगी, दोनों अलग-अलग टाइम पीरियड से संबंध होता है। लेकिन फिशर ने क्या किया, इस क्वांटिटी ऑफ मनी को वेलोसिटी से मल्टीप्लाई कर दिया, तो उसने टाइम का ध्यान नहीं रखा कि दोनों एक तरह से क्या है, ये एक तरह से क्या है, स्टेटिक है, और वेलोसिटी जो है वो एक तरह से क्या होता है, डायनेमिक होता है। और फिशर ने क्या किया कि इस डायनेमिक कंसेप्ट को स्टैटिक कंसेप्ट से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ऐसा हम नहीं कर सकते, ये इसकी आलोचना होती है। फिर उसके बाद में जैसे है कि fails to measure value of money, कि ये जो हमारा थ्योरी है वो एक तरह से मुद्रा की जो वैल्यू है, मनी की जो वैल्यू है उसको सही सही नहीं मापता, क्योंकि ये एक तरह से क्या करता है, परचेजिंग पावर को नहीं मापता। ये तो क्या करता है केवल कि जो ट्रांजैक्शन हुआ, गुड्स और सर्विसेज का जो ट्रांजैक्शन हो रहा है उसी को मेज़र करता है, परचेजिंग पावर को मेज़र नहीं करता है। फिर unable to explain why fluctuations in price level, कि ये इस बात को नहीं समझाता है कि जो अर्थव्यवस्था है उसमें प्राइस लेवल जो है उसमें फ्लक्चुएशन क्यों आ रहा है। मतलब फ्लक्चुएशन जो आते हैं वो जैसे कि देखो हमारी जो ये थ्योरी है वो कब होती है, लॉन्ग रन में है, जबकि जो फ्लक्चुएशन आते हैं वो शॉर्ट रन में भी हो सकते हैं। तो प्रोफेसर क्राउथर कहते हैं कि जो शॉर्ट रन में प्राइस लेवल में फ्लक्चुएशन आते हैं उसको ये सिद्धांत जो है वो नहीं समझाता है। फिर नेक्स्ट हमारा है undue importance to price level, कि ये जो सिद्धांत है वो प्राइस लेवल को ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस देता है, बाकी जो दूसरे और भी फैक्टर्स होते हैं, ठीक है, जो उसको ये महत्व नहीं देता है। फिर failure to explain trade cycle, कि जो ट्रेड साइकिल की कंडीशन होती है, जो व्यापार चक्र होते हैं, उसको ये नहीं समझाता है। क्योंकि देखिए जब किसी अर्थव्यवस्था में डिप्रेशन, अगर रिसेशन है या मंदी की जब स्थिति होती है, तो मंदी की स्थिति में क्या होता है, मनी की अगर सप्लाई, क्वांटिटी ऑफ मनी अगर बढ़ भी जाए तो भी क्या होता है, प्राइस लेवल जो होता है वो नहीं बढ़ता है। और जो इन्फ्लेशन तेज़ी की जब स्थिति होती है तो उसमें अगर मुद्रा की मात्रा कम होती है तब भी जो प्राइस है वो ज़्यादा हो सकती हैं। फिर जो इंटरेस्ट रेट होती हैं उसके बारे में सिद्धांत एक तरह से क्या करता है, उसकी उपेक्षा करता है। फिर उसके बाद हम देखते हैं नेग्लेक्ट शॉर्ट पीरियड फैक्टर, जो अल्पकालीन घटक होते हैं, शॉर्ट पीरियड फैक्टर होते हैं, उनके बारे में जो सिद्धांत है उसकी एक तरह से ये उपेक्षा कर देता है। फिर हमारा जो ये सिद्धांत है वो एक तरह से फुल एम्प्लॉयमेंट की एजम्पशन के ऊपर डिपेंड है, जबकि रियल में क्या होता है, प्रोफेसर किन्स मानते हैं कि रियल में एक तरह से अंडर एम्प्लॉयमेंट लेवल होता है। फिर उसके बाद में इसकी आलोचना है कि ये जो सिद्धांत है वो क्या मानता है कि जो मनी उसका केवल एक ही फंक्शन है, मीडियम ऑफ एक्सचेंज, जबकि किन्स कहते हैं कि जो मनी है उसको एक तरह से स्टोर ऑफ वैल्यू का भी उसका फंक्शन होता है। फिर उसके बाद में नेग्लेक्ट रियल बैलेंस इफेक्ट है कि जो प्रोफेसर डॉन पेटिंकिन है वो उनका क्या मानना है कि ये जो सिद्धांत है हमारा वो एक तरह से जो रियल बैलेंस इफेक्ट होता है उसकी एक तरह से ये उपेक्षा कर देता है। फिर साथ ही साथ फिशर का जो ये सिद्धांत है वो एक तरह से क्या है, स्टैटिक थ्योरी है, क्योंकि इसमें बहुत सारी अवास्तविक मान्यताएं जैसे कि फुल एम्प्लॉयमेंट है, लॉन्ग रन है, जबकि वास्तव में जो मॉडर्न इकोनॉमी है उसका संबंध एक तरह से किससे होता है, डायनेमिक इकोनॉमी से होता है। तो डायनेमिक इकोनॉमी में जो फिशर का सिद्धांत है वो ये लागू नहीं होता है। तो आज की वीडियो में हम इतना ही पढ़ेंगे। Okay, thank you.